Israel ने रिसेंटली अनाउंस किया है कि लश्कर तैयबा एक इंटरनेशनल लेवल पे टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है। क्या ये मैसेज उन्होंने इंडिया को दिया है कि 26 ग्यारह वाक़ये को लेकर हमने लश्कर तैयबा को टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर किया है?
खबर मिली है कि Israel ने जो LET लश्कर तैयबा है उसको बैन किया है।
Saudi अरेबिया को पता लग गया है ये भिखारी कंट्री है, ये हमारे पैसे लेकर इन्वेस्ट नहीं करने वाले, इन्होंने बीच में खा जाने हैं क्योंकि ये बिल्कुल इस वक्त नंगे होके बैठे हुए हैं।
ऐसा कभी रहा नहीं, ऐसा कभी हुआ नहीं है पहले, और आप देखेंगे हम ये कैसे निपटते हैं उसको।
जो सारा कुछ हो रहा है दुनिया के अंदर उसमें pakistan कहीं भी नहीं।
तो ये pakistan की मईशत पर तो इसके बड़े नेगेटिव असरात मुरत्तब होंगे, क्यों ये फैसला किया गया है?
भारत की फॉरेन पॉलिसी एक स्टेप फर्दर आपके खिलाफ जा चुकी और आपको मजीद दुनिया में एक्सप्लेन करना पड़ेगा कि लश्कर तैयबा क्या है, why you are in love with them, why you have created that thing.
Tesla का हमें पता चल रहा है कि अब फैक्ट्री वो इंडिया में लगाने जा रहे हैं, उसकी कुछ डिटेल सामने आई है।
और बिल्कुल तबाह करके रख दिया पूरे गजा को, और दरमियान में यहाँ तक चले गए।
और इन हालात के अंदर एक तो मैं पहले ही तशवीश थी इस बात की कि आप किसी जगह मौजूद, किसी टेबल पर आपको इनवाइट नहीं किया जाता। मैं कहता हूं वर्चुअल मीटिंग्स में भी आपको इनवाइट नहीं किया जाता।
मुस्लिम उम्मा ने एक और झटका दिया pakistan को। pakistan में जो रिफाइनरी बनाने वाला था Saudi अरेबिया, वो रिफाइनरी अब नहीं बनेगी।
pakistan की जो ऑर्गेनाइजेशन हैं, ख़ास तौर पे लश्कर तैयबा जो कि हाफिज सईद की जमात और इस तरीके से ऑर्गेनाइजेशन है, उसे बैन करती है।
पहले भी आप आइसोलेशन की एक एक्सट्रीम पर पहुंच चुके हैं, पहले भी आप।
Saudi अरेबिया को पता लग गया है ये भिखारी कंट्री है, ये हमारे पैसे लेकर इन्वेस्ट नहीं करने वाले, इन्होंने बीच में खा जाने हैं क्योंकि ये बिल्कुल इस वक्त नंगे होके बैठे हुए हैं।
सर ये जो Israel ने ये कदम उठाया है, सर ये जो Israel ने ये कदम उठाया है तो pakistan पे ये इसको कैसे देखेगा? क्योंकि आपको पता है कि जाहिर है कि जब मुंबई हमलों की बात आती है तो उसमें जो कुछ होता रहा उसमें pakistan, इंडिया और ये सब चलता रहा, तो अब इस वक्त ऐसा कदम उठाना आप इसको कैसे देख रहे हैं?
देखिए, मैं सबसे पहले तो ये बताना चाहूंगा कि इस वक्त Israel के हालात इस वक्त क्या चल रहे हैं और बिलखसूस इसी तनाजुर से हम बात करेंगे भारत के साथ। फिर इसके अंदर डेवलपमेंट ये हुई है कि अब कतर जो है वो, जो कि इसमें सालसी का किरदार अदा कर रहा था, आज ये बात हुई है कि शायद इसमें कोई पांच दिन का वो दरमियान में ब्रेक दी जाए ह्यूमैनिटेरियन बेसिस के ऊपर, और पचास से सौ लोग जो है वो हॉस्टेजेस उनको भी छोड़ा जाए। एक तो मैं इस तनाजुर से ये बताना चाहूंगा, और दूसरा LET का जो देना, अच्छा इस सारे सिलसिले के अंदर जो सारा कुछ हो रहा है दुनिया के अंदर उसमें pakistan कहीं भी नहीं। पहले भी आप आइसोलेशन की एक एक्सट्रीम पर पहुंच चुके हैं, पहले भी आप। और दूसरा इस वक्त आप इस वक्त आईएमएफ का जो अगला आपका बहत्तर मिलियन का जो है वो पैकेज, वो रिसेंट अभी उन्होंने आपके साथ अप्रूव किया है, और साथ ही आपको दूसरी खुशखबरी आपकी इकोनॉमिक मिनिस्टर ने दे दी है कि अगर हालात मौजू हुए तो हम एक और पैकेज लेंगे और मजीद कर्जा लेंगे।
और इन सर्कमस्टांसेस में और जब आपके अफगानी जा रहे हैं वहां से और उसके बाद आप बैंक्रप्सी के फिर ऑलमोस्ट दहाने पर हैं, कोई रोड मैप मौजूद नहीं है, कोई फॉरेन पॉलिसी नहीं है, कुछ भी नहीं है और आइसोलेशन है, हर तरफ से धमकियां और धक्के और ठुड्डे हैं। और इन हालात के अंदर एक तो मैं पहले ही तशवीश थी इस बात की कि आप किसी जगह मौजूद, किसी टेबल पर आपको इनवाइट नहीं किया जाता। मैं कहता हूं वर्चुअल मीटिंग्स में भी आपको इनवाइट नहीं किया जाता। और इन सर्कमस्टांसेस में एलईटी लश्कर तैयबा को दहशतगर्द ऑर्गेनाइजेशन करार देना भारत की ये ये एक उनकी उन, आपको उनके जख्म देखें वो जख्मी थे हमेशा, वो आपको ये कहते रहे कि हमें प्रूफ दें एलईटी के खिलाफ हाफिज सईद के साथ ये सारा कुछ करें, आपने नहीं किया। तो ये इससे भारत की फॉरेन पॉलिसी एक स्टेप फर्दर आपके खिलाफ जा चुकी और आपको मजीद दुनिया में एक्सप्लेन करना पड़ेगा कि लश्कर तैयबा क्या है, why you are in love with them, why you have created that thing, what, what, what is your stand in the world. तो मेरे ख्याल में ये आपकी पहले तो फॉरेन पॉलिसी मौजूद नहीं है, क्योंकि आपकी पॉलिसी वही होती है जहां से डॉलर मिल रहे होते हैं। डॉलर मिले तो डॉलर दें चाइना वाले तो सी पैक के गीत शुरू कर देते हैं आप, डॉलर ना मिले आपको तो आप अमेरिका को गोले बेचते हैं, अमेरिका वो लेके तो देता है यूक्रेन को, आप उनके साथ डीलें करते हैं, आप उनके साथ लबी डबी होते हैं, आप आईएमएफ के पैकेजेस लेते हैं।
अरे वो सऊदी अरेबिया तो उम्मा था, सऊदी अरेबिया ने पुल आउट कर लिया रिफाइनरी से।
रोहित भाई, आपने कभी सड़क के ऊपर भिखारी देखा है क्या? अब आप जब जा रहे हैं सड़क के ऊपर और रेड लाइट के ऊपर भिखारी आता है, आप उसको एक रुपया देते हैं तो <clears throat> वो आपके मुंह पे मारता है।
हाँ।
वो कहता है भाई दस रुपए से कम नहीं लूंगा मैं। आप भी कहते हैं चल जाए पीछे हट, एक ले एक रुपये लेना ले, नहीं तो बाहर निकल।
हम्म।
यही हाल है pakistan का। Saudi अरेबिया ने बोला एक एक आधा रुपये ले ले ले, इन्होंने बोला नहीं हमें तो दस बिलियन डॉलर चाहिए। भी दस रुपए भी नहीं मांगे, दस बिलियन मांग लिए कि भी आप मेरे यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कीजिए। अब सऊदी अरेबिया भी वही काम कर रहा है, पीछे हट, एक रुपये लेना ले, नहीं तो बाहर बाहर निकल। सऊदी अरेबिया को पता लग गया है ये भिखारी कंट्री है, ये हमारे पैसे लेकर इन्वेस्ट नहीं करने वाले, इन्होंने बीच में खा जाने हैं, क्योंकि ये बिल्कुल इस वक्त नंगे होके बैठे हुए हैं, बिल्कुल जिसको बोलते हैं ताक रहे हैं कि कहीं से पैसे आए और हमने अपनी जेबों में भरें और देश छोड़कर भाग जाए। आपको नहीं लगता कि ये मुनीर अब तक तो ये पैसे पूसे समेट कर बाहर निकल गया होता, क्योंकि इनके तो यहाँ पे रिवाज है कि जो भी आर्मी का चीफ होता है अपने देश में रहता ही नहीं है।
वो पैसे इकट्ठे करता है, बाहर भाग जाता है।
हम्म।
लेकिन मुनीर के लिए कुछ छोड़ा ही नहीं बाजवा ने कि ये पैसे लेकर कहीं बाहर निकले, इसलिए ये ताक रहा है।
हम्म।
सऊदी अरेबिया को भी मालूम है इस चीज का, इसलिए उन्होंने अपने हाथ खींच लिए। एक तो ये रीजन है। दूसरा ये है कि देखिए, उन्होंने हल्का सा बातचीत शुरू करी इनके साथ और इन्होंने भंगड़े डालने शुरू कर दिए पूरे कंट्री में।
हम्म।
ओ जी रिफाइनरी लग रही है, बिलियंस ऑफ डॉलर्स आएंगे। फिर दोबारा से इनके वो होती है कि अब दूध की नहरें बहेंगी यहाँ पर। ओ भैया, इतना चूर्ण मत बेचा करो कि नदी जो है वही सूख गई, ये हालत है इनकी।
हम्म।
तो सऊदी अरेबिया ने हल्की सी बात शुरू करी, इन्होंने सारे जग-, जगह पर ये बोल दिया कि इन्वेस्टमेंट्स आ रही हैं। देखिए, अ, ये उ-, जो सऊदी अरेबिया है, ये वो वाला सऊ-, सऊदी अरेबिया नहीं रहा जहां पर ब्लैंक चेक pakistan को दिए जाते थे। स-, जो मोहम्मद बिन सलमान है, ही वाज वेरी क्लियर, अब we will talk in terms of business only. आप अगर हमारे से पैसा मांग रहे हैं, कहाँ लगेगा, कैसे रिटर्न आएगी, you have to tell us, और इसके ऊपर इंटरेस्ट क्या देंगे। जबकि यहाँ पर उम्मा कंट्रीज के अंदर ब्याज लेना हराम है, लेकिन कहते हैं पैसे के चक्कर में अब कोई हराम नहीं, कोई नॉन हराम नहीं, सब कुछ जायज है, आप बताइए इंटरेस्ट क्या देंगे। सो सऊदी अरेबिया ने अपनी जो, अ, ओल्ड मेंटेलिटी थी मुस्लिम वाली, वो छोड़ दी है। They have become progressive, दे वो अपनी तरक्की की बात करते हैं, इसीलिए इनके साथ बिल्कुल बिजनेस वाली टर्म्स में बात होती है।